दोस्तों दिपावली के दिन अगर आपको यह एक चीज दिख जाए तो समझ लीजेगा आपकी रातो रात किस्मत बदलने वाली है आज हम आपको उस चीज के बारे में बताएंगे तो ध्यान से वीडियो को पूरा देखेगा साथ ही आज हम आपको कुछ ऐसी ही अन्य वस्तों के बारे में भी बताएंगे जिनको अगर आप दिवाली के दिन देख लेते हैं तो सफलता आपके कदम चुमेगी इन चीजों को दिपावली के दिन देखना बड़ा ही शुब माना जाता है तो क्या है वो चीजे और किस तरह बे हमारे बुरे समय को अच्छे समय में बदल देती हैं आज हम आपको बताएंगे तो वीडियो को अन्तक जरूर देखेगा दोस्तों दिपावली को पांच दिनों का त्योहार होनी की वज़े से शास्त्रों में इसे महापर्व का धर्जा दिया गया है धनतेरस, नरक चतुरदशी, कार्ते कमावस्या, गोवर्धन पूजा और भाई दूज दिपावली के आसपास ही मनाय जाते हैं इस त्योहार की तैयारिया हफ्तों पहले से ही शुरू हो जाती हैं सबकी यही इच्छा होती है कि उनकी इस साल की दिपावली अच्छे से बीते और मा लक्षमी का घर में सदावास रहे लेकिन माता लक्षमी के आगमन के लिए साफ सफाई और शान्ती के अलावा शुब चीजों का दिखना भी बहुत जरूरी होता है कभी कभी ना चाहते हुए भी हमारे सामने कुछ ऐसी अमंगल चीजे आ जाती हैं जिनसे हमारा पूरा दिन खराब हो जाता है इसलिए अपनी दिपाबली को शुब बनाने के लिए सिर्फ उनी चीजों को देखें जिनसे आपके दिपाबली अच्छे से बीते आई ये जानते हैं दोस्तों शास्त्रों में गाये को माता माना जाता है हर शुब काम और शुबत त्योहार पर गौ माता का दिखना बहुत शुब माना जाता है प्राचीन और वैदिक काल में हर शुबillar कारे से पहले गौधान किया जाता था और गायों की पूजा की जाती थी इसलिए दोस्तों दिपावली वाले दिन गाय को देखना शुब माना जाता है अगर आपको दिपावली वाले दिन गव माता के दर्शन हो गए तो समझ लीजे कि आपकी इहदिवाली अच्छे से बीतने वाली है पर आपकी पूजा का आपको शुब फल मिलने वाला है इस प्रकार दोस्तों दिपावली वाले दिन गाए का अनादर बिलकुल भी ना करें और यदि आप पूजा कर लेते हैं तो और भी अच्छा रहेगा दोस्तों इसी के साथ दिपावली के दिन उल्लू को देखना भी शुब माना गया है उल्लू को माता लक्ष्मी का वाहन माना जाता है माता अपने वाहन पर बैठ कर ही कहीं भी आती जाती है ये तो यदि आपको आपके घर के आसपास ये आपके छट पर कहीं उल्लू बैठा दिखे तो समझ लें आपके घर में साक्षात माता आई हैं और आपकी पूजा सफल रही दोस्तों उल्लू और गाय को सफलता और सम्रिद्धी का प्रतीक माना जाता है इसलिए दिपावली वाले दिन इन्हीं कभी भी नजर अंदाज ना करें दोस्तों गाय और उल्लू को तो सभी शुब मानते हैं परन्तों कुछ ऐसे जीव हैं जिन्हें अच्छा नहीं माना जाता परन्तों अगर वो आपको दिपावली के दिन दिख जाएं तो वे शुब होते हैं जैसे छिपकली, बिल्ली और छचुन्दर जी हाँ दोस्तों ये कुछ ऐसे जीव हैं जिन्हें आप आम तोर पर अपने घर में देखना पसंद नहीं करते होंगे हम सब अपने घर में इन जीव को घुशने नहीं देते हैं बिल्ली दूद पी जाती है और घर की चीज़ों को जूठा कर देती है चिपकली और सितुंदर से अधिकतर लोग डरते हैं और उन्हें अपने घर में नहीं घुशने देते परन्तु दोस्तों आप यह बाद जानकर हैरान हो जाएंगे कि दिपावली के दिन इनका दिखना बड़ा ही शुब होता है इसलिए अगर यह आपको दिपावली के दिन आपके घर में दिख जाते हैं तो इन्हें अशुब ना समझिएगा आप शायद यह बाद जानकर चौंक जाएं परन्तु यह सत्य है कि दिपावली को हमेशा लक्ष्मी और गणेश जी की पूजन के बाद छिपकली के दर्शन करने चाहिए और घर में बिल्ली के आगमन को माता लक्ष्मी के आगमन का सूचक माना जाता है इसलिए अगर यह आपको कहीं भी दिख जाते हैं तो आप इनको भगाए नहीं बलकि अपने रास्ते से जाने दे इसके साथ ही दोस्तों अगर आपको दिपावली के दिन आपके घर में कहीं कोई मकडी का जाला दिख जाए तो उसे अशुब और गंदगी मान कर साफ ना करें मकडी का जाला भी दिपावली के दिन बड़ा शुब माना गया है अगर आपको दिपावली के दिन घर में किसी मकडी के जाले में आपके नाम का पहला अक्षर दिख जाता है तो यह बहुत ही शुब संकेत है वैसे तो सब दिपावली की साफ सफाई में इस प्रकार की जालों को साफ कर देते हैं लेकिन फिर भी भूल से कहीं कोई जाला छूट गया हो और वो दिपावली के दिन दिख जाए तो उसे साफ मत कीजेगा यह आपके सौभागे का प्रतीख हो सकता है इसी के साफ ही दोस्तों दिपावली के दिन किसी किनर का दिखना भी बड़ा शुब माना जाता है दिपावली के दिन अगर आपको कोई किनर कुछ दे तो उसे मना मत कीजेगा अगर आपको कोई किनर सिक्का या पैसा देता है तो उसे बिना मना करे फौरण ले लीजे इसे आपके अच्छे दिनों में वृद्धी होगी और आप हमेशा संपन रहेंगे इसी के साथ अगर आपको कोई केसरिया या धब्बों वाली गाय दिखें तो उसे भी शुब ही माने दिपावली के दिन इनको भी देखना शुब माना गया है इस प्रकार दोस्तों दिपावली के दिन गाय, छिपकली, छचुंदर, बिल्ली, उल्लू और किनर का दिपावली के दिन दिखना शुब माना गया है आप दिपावली की दिन खास तोर पे इनका सम्मान करें ना जाने माता लक्षमी इनके माध्यम से आपसे क्या कहना चाती हूँ दोस्तों दिपावली का त्योहार एक ता, भाईचारे, अपना पन और मेल मिलाव का त्योहार है इसलिए इस दिन किसी के खिलाफ अपने मन में कोई बुरा भाव न रखे सबसे बात करें और अपना मन साफ रखे और पूरे परिवार के साथ इस त्योहार को मनाए जिसका मन साफ होता है जिसके मन में कोई छल कपट नहीं होता और जो सच्चे मन से माता लक्ष्मी की पूजा करते हैं मा उसी के घर आती हैं इसलिए दोस्तों पूजा के समय अपने मन को एकागरित रखें और सच्चे मन से मा की स्थुति करें तथा किसी भी जीव की अभेलना ना करें आप पर मा लक्ष्मी सदा अपनी क्रिपा चिंतकों के बीच शेयर करें ताकि वे सब भी इससे अवगत हो सकें दोस्तों वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्स्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें